ये कब से आप बिजनेस कर रहे हैं?
ये कम से कम पच्चीस साल हुआ है। मेरा रेस्टोरेंट भी है, महावीर रेस्टोरेंट वहाँ पे।
अच्छा पच्चीस अच्छा अच्छा
मसाला वाली चाय है, अदरक वाली चाय है, लेमन टी है, ब्लैक टी है, हॉट लेमन है।
अच्छा मतलब जो आपका aloo paratha है तो उसका क्या कॉस्ट रहता है?
हाँ वो Twenty five rupees.
अच्छा।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
स्वागतम, मैं हूं गौतम और आपका स्वागत करता हूं RoyalBusiness पर। साथियों, खजुराहो का टूर चल रहा है और ऐसे में सवाल उठता है कि खजुराहो में खाने वाली चीज़ें जैसे कि चाय हुए वगैरह, वो सबसे बढ़िया और सबसे प्रसिद्ध और सबसे स्वादिष्ट कहाँ मिलता है। तो हम घूमते घूमते आ चुके हैं जैन मंदिर के मंदिर संग्रहालय में और यहाँ पर हम आपको दिखाएंगे कि सबसे बेहतरीन चाय और aloo paratha यहीं पर बनता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आकाश aloo paratha है और यहाँ पर माता जी है, तो हम उनसे जानेंगे कि किस प्रकार से। माता जी, बहुत बहुत स्वागत है पहली बात, और थोड़ा सा अपना परिचय दीजिए, नाम बताइए।
मेरा नाम है राजकुमारी।
अच्छा, ये कब से आप बिजनेस कर रहे हैं?
ये कम से कम पच्चीस साल हुआ है। मेरा रेस्टोरेंट भी है, महावीर रेस्टोरेंट वहाँ पे।
अच्छा पच्चीस। अच्छा, ये कब कब खोलती है आप?
ये सुबह खुलता है सात बजे और शाम को छः बजे बंद कर।
अच्छा, और बंद छः सात बजे तक बंद रहता है। अभी कस्टमर आ रहे हैं कि नहीं?
अभी तो बहुत कम आ रहे हैं।
अच्छा, तो अभी मतलब क्या क्या आप देते हैं टूरिस्ट जो आते हैं तो उनको क्या क्या खाने के लिए?
अभी टूरिस्ट आते हैं, हम लोग ऑर्डर से तैयार करते हैं भाई साहब।
अच्छा, मतलब क्या क्या जैसे कि,
हाँ, पराठा वगैरह है, मसाला पराठा है, पूरी सब्जी है, स्वीट पराठा है।
और सुना है कि यहाँ के चाय बहुत ही फेमस है, लोग पीने पीने के आते हैं दूर दूर से, ये भी बात।
हाँ, मसाला वाली चाय है, अदरक वाली चाय है, लेमन टी है, ब्लैक टी है, हॉट लेमन है।
अच्छा अच्छा, मतलब कई तरह के यहाँ पर चाय भी आपको पीने को मिल जाएंगे, तो ये अपने आप में अनोखी चीज़ है। तो माता जी, जो आप चाय बनाते हैं वो कितने कितने रेंज का, क्या क्या उसका कॉस्ट रहता है?
उसका है दस रुपये से लेके।
अच्छा, दस रुपये से शुरुआत होती है।
हाँ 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 वो Twenty five rupees.
ये जो आपका aloo paratha है तो उसका क्या कॉस्ट रहता है? अच्छा, वो ट्वेंटी फाइव पर पीस, पर पीस है।
जी हाँ।
तो आप देख सकते हैं इस प्रकार से इन माता जी का है। और यहाँ पर स्टॉल है, ये जैसे आप प्रवेश कीजिएगा जैन मंदिर संग्रहालय के ठीक गेटों पर है। यहाँ पर पानी वानी की सुविधा है और छोटा है लेकिन ज़बरदस्त है, और इनका होटल भी है, तो अगर ठहरने वगैरह की सुविधा ये करेंगे। और स्थानीय लोग जब हो जाते हैं ना, तो जो खजुराहो है एक दिन में आप कवर नहीं कर सकते, नहीं घूम सकते हैं, तो इनका जब सहयोग रहेगा तो बहुत ही शानदार रहेगा और सहयोग तो रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने स्वच्छ तरीके से रखा गया, यानी कि साफ़ सफाई भी यहाँ पर बहुत बेहतरीन है। और अभी तो फ़िलहाल टूरिस्ट नहीं आ रहे हैं क्योंकि कोरोना गाइडलाइन से बाहर से लोग नहीं आते, लेकिन एक समय यहाँ पर इतनी भीड़ रहती है जिसकी कल्पना करना बेहद ही मुश्किल है। तो आप जब भी आइए तो यहाँ आंटी जी के इस आकाश आलू वाले पराठे के पास ज़रूर आइए, चाय पीजिए, पराठा खाइए और फिर टेस्ट करके हमें कमेंट बॉक्स में अपना अनुभव साझा कीजिए। तो आज का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइए, और इनका एड्रेस अगर फिर से अगर आपने नहीं नोट किया तो फिर से मैं डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद, नमस्कार। आप रहिए मस्त, यही हमारी दुआ है। जय हिंद।